कई लोग बोलते हैं कि जम्मू कश्मीर के शासक महाराजा हरि सिंह ने जब विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए, उसके बाद राज्य में जनमत संग्रह का मुद्दा उठाने की जरूरत ही नहीं थी। लेकिन ऐसा बोलते हुए वो ये भूल जाते हैं कि आज़ादी के बाद जूनागढ़ और हैदराबाद के शासक पाकिस्तान में मिलने के इच्छुक थे और भारत सरकार उनका यह कहकर विरोध कर रही थी कि वहां की हिंदू बहुल जनता भारत में मिलना चाहती है। तो ऐसे में क्या सरकार यह दोहरी नीति अपना सकती थी कि जूनागढ़ और हैदराबाद में तो जनता की इच्छा देखी जाए और जम्मू कश्मीर में राजा की इच्छा देखी जाए। नमस्कार, मेरा नाम है अंकुर गुर्जर और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। जम्मू कश्मीर राज्य का भारत में विलय करने की इच्छा जताते हुए राज्य के तत्कालीन शासक महाराजा हरि सिंह ने 26 अक्टूबर 1947 को भारत सरकार को एक पत्र भेजा था, जिसका लुब्बे लुबाब ये था कि सरकार अपनी फौजें भेजकर जम्मू कश्मीर की रियासत को पाकिस्तान के कब्जे में जाने से बचाए। यह पत्र किन परिस्थितियों में लिखा गया था और विलय पत्र में कश्मीर की स्वायत्तता को सुरक्षित रखने के लिए क्या-क्या शर्तें थी, यह मैं पिछली वीडियो में ही बता चुका हूं। आज हम जानेंगे कि जम्मू कश्मीर के विलय पत्र को स्वीकार करते हुए भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल माउंटबेटन ने ऐसा क्या कहा और क्यों कह दिया जिसके लिए बीजेपी और संघ के नेता कार्यकर्ता आज तक तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को दोषी ठहराते हैं। हरि सिंह के हस्ताक्षर किए हुए हरि सिंह के हस्ताक्षर किए हुए विलय पत्र को स्वीकारते हुए माउंटबेटन ने लिखा था, हमारी सरकार की यह नीति रही है कि जिस किसी भी राज्य में विलय का मुद्दा विवादित है, वहां विलय का मुद्दा राज्य की जनता की इच्छा से ही निर्धारित किया जाए। अतः यह मेरी सरकार की इच्छा है कि जैसे ही कश्मीर में कानून और व्यवस्था की पुनर्स्थापना हो जाती है, उसकी भूमि हमलावरों से मुक्त हो जाती है, वैसे ही राज्य के विलय का मसला लोगों की राय जानकर तय कर लिया जाए। यानी भारत सरकार महाराजा हरि सिंह द्वारा विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए जाने के बाद भी रियासत की जनता की राय लेने के लिए जनमत संग्रह कराना चाहती थी। कई लोग आज सोचते हैं कि जनमत संग्रह की बात करके नेहरू के नेतृत्व वाली सरकार ने तब भारी भूल की थी, लेकिन लोग ये भूल जाते हैं कि यदि भारत सरकार कश्मीर में जनमत संग्रह यानी जनता की इच्छा की बात नहीं करती तो वह ना तो हैदराबाद को भारत में मिला सकती थी और ना ही जूनागढ़ को। हैदराबाद और जूनागढ़ के शासक मुस्लिम थे और राज्य की बहुसंख्यक जनता हिंदू थी। ये शासक या तो पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते थे या स्वतंत्र रहना चाहते थे। भारत सरकार इस मामले में अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत कुछ नहीं कर सकती थी, क्योंकि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, जिसके तहत भारत आज़ाद हुआ था, उसमें इन रियासतों के शासकों को अपना विकल्प चुनने का अधिकार मिला हुआ था। जूनागढ़ के नवाब ने यह विकल्प चुनते हुए 15 अगस्त 1947 को ही जूनागढ़ के पाकिस्तान में विलय की घोषणा कर दी थी, जबकि जम्मू कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने उसके करीब दो महीने बाद अपना विकल्प अपनाते हुए भारत के साथ मिलने की घोषणा कर दी।
ये दोनों एक जैसी लेकिन बिल्कुल विपरीत तस्वीरें थीं। हिंदू बहुल राज्य Junagarh का शासक Pakistan में मिलना चाहता था, जबकि मुस्लिम बहुल राज्य जम्मू कश्मीर का शासक भारत में मिलना चाहता था। ऐसे में यह जानना दिलचस्प होगा कि भारत सरकार की राय इस मामले में क्या थी, क्या वह राजा के मत को महत्व देती थी या जनता के मत को। भारत के सामने क्या चुनौती थी वो जान लेते हैं। गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल, जो आज़ादी के पहले से ही हिंदू बहुल राज्यों की रियासतों को भारत में मिलाने का अभियान चलाए हुए थे, उनका मत था कि जिन रियासतों की जनता हिंदू है उनको भारत में ही मिलना चाहिए। लेकिन सवाल यह था कि यदि Junagarh की जनता हिंदू है इसलिए उस रियासत का विलय भारत में होना चाहिए, भले ही उसके नवाब का जो भी फैसला हो, तो फिर मुस्लिम बहुल कश्मीर का भी विलय Pakistan के साथ होना चाहिए, चाहे उसका राजा भारत के साथ विलय करना चाहता हो। इसे यूं समझिए कि एक तरफ भारत Junagarh के Pakistan के विलय को इस आधार पर चुनौती दे रहा था कि वहां नवाब की राय नहीं बल्कि हिंदू जनता की राय मानी जानी चाहिए, वहीं वह कश्मीर में मामले पर इसके उलट यह कैसे कह सकता था कि वहां की जनता यानी कि मुस्लिम जनता की राय नहीं मानकर राजा की राय मानी जाए। कोई भी सरकार एक ही समय में एक जैसे दो मसलों पर दो तरह की नीति नहीं अपना सकती थी, खासकर ऐसी स्थिति में जबकि पूरी दुनिया की नज़र भारत और Pakistan पर लगी हुई थी और संयुक्त राष्ट्र संघ भी इस मामले में हस्तक्षेप को तैयार था। इसलिए भारत सरकार ने यह फैसला किया कि राजा चाहे हिंदू हो या मुस्लिम, जनता की राय ही सर्वोपरि होगी। यही बात माउंटबेटन ने राजा हरि सिंह को लिखे पत्र में कही और यही बात भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ में भी कही। ये एक ऐसी नीति थी जिस पर किसी को ऐतराज नहीं हो सकता था। इसी नीति का पालन करते हुए भारत ने 1948 में Junagarh और पांच अन्य छोटी रियासतों में जनमत संग्रह कराया भी, जिसमें निन्यानवे दशमलव पाँच फीसदी जनता ने भारत के साथ विलय के पक्ष में वोट दिया। कश्मीर में जनमत संग्रह नहीं हो सका। क्यों? क्यों नहीं हो सका, इस पर बात करेंगे तो लंबा चौड़ा विवरण हो जाएगा। संक्षेप में आप बस ये समझिए कि Pakistan चाहता था कि जनमत संग्रह से पहले दोनों सेनाएं राज्य से पूरी तरह हट जाएं, प्रशासन भारतीय और पाकिस्तानी गवर्नर जनरल के संयुक्ताधीन कर दिया जाए और उसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में यह रायशुमारी हो। उधर भारत चाहता था कि पाक हमलावर पहले हटें, वहां शांति स्थापित हो, उसके बाद ही भारतीय सेना वहां से हटेगी। संयुक्त राष्ट्र संघ की यह जनमत संग्रह कराने में क्या और कितनी भूमिका हो, इस पर भी दोनों पक्षों के अलग-अलग मत थे। महीनों तक दोनों पक्ष अपने अपने स्टैंड पर डटे रहे और कश्मीर में सर्वस्वीकार्य जनमत संग्रह तो दूर, उस स्तर का जनमत संग्रह भी नहीं हो पाया जैसा Junagarh में हुआ था। आपको बता दें कि Junagarh का जनमत संग्रह भारत ने खुद करवाया था और उसमें Pakistan या संयुक्त राष्ट्र संघ को शरीक नहीं किया गया था।
अब जान लेते हैं कि कश्मीर में जनमत संग्रह क्यों नहीं हो सका। भारत कश्मीर में जूनागढ़ की तरह का जनमत संग्रह करवा सकता था और उसका नतीजा भारत के पक्ष में आने की पूरी संभावना थी, क्योंकि कश्मीरियों के सबसे लोकप्रिय नेता शेख अब्दुल्ला उन दिनों राज्य के भारत में विलय के पक्ष में थे। वैसे भी मार्च 1948 के बाद से राज्य एक तरह से उन्हीं के नियंत्रण में था, लेकिन ऐसा शायद दो कारणों से नहीं हुआ। पहला पॉइंट कि 1947 के अंत तक जूनागढ़ पूरा का पूरा भारत के नियंत्रण में आ चुका था, जबकि कबायली हमले के बाद कश्मीर का एक तिहाई हिस्सा Pakistan के कब्जे में जा चुका था। ऐसे में वह अपने नियंत्रण वाले कश्मीर में जनमत संग्रह कराता भी तो पाक नियंत्रित कश्मीर में रहने वाले लोगों का मत उस फैसले में नहीं आ पाता और ये अधूरा जनमत संग्रह कहलाता। दूसरा बिंदु है कि जूनागढ़ के जनमत संग्रह के फैसले को नकारने के बावजूद Pakistan जानता था कि चूंकि वहां की जनता हिंदू बहुल थी, इसलिए फैसला तो भारत के पक्ष में होना ही था, लेकिन कश्मीर की जनता मुस्लिम बहुल थी और भारत द्वारा कराई गई उस रायशुमारी का फैसला यदि भारत के पक्ष में आता तो उस फैसले को उतना स्वाभाविक नहीं माना जा सकता था जितना जूनागढ़ की जनता का। Pakistan या दुनिया के दूसरे देश ऐसे किसी भी जनमत संग्रह को मान्यता नहीं देते। इस तरह कश्मीर में ना तो पूर्ण जनमत संग्रह हुआ और ना ही आंशिक जनमत संग्रह हुआ। लेकिन कुछ साल बीतने के बाद यानी 15 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को कश्मीर की संविधान सभा ने, जिसको जनता ने ही चुना था, राज्य के विलय की मंजूरी देते हुए एक प्रस्ताव पास कर दिया और भारत सरकार की तरफ से जनमत संग्रह का मसला हमेशा के लिए खत्म हो गया, क्योंकि उसके अनुसार कश्मीर के जनप्रतिनिधियों ने विलय के प्रस्ताव को मंजूरी देकर जनता की राय को ही अभिव्यक्त किया था। लेकिन एक सवाल आज भी उठता है कि कश्मीर के संविधान सभा के इन जनप्रतिनिधियों को क्या वाकई जनता ने ही चुना था?